सोलन में त्योहारों के चलते भारी रिष्ट देखा जा रहा है सोलन के बजार माल रोड सबी जगा ग्रहकों की भारी भीड है जिसके चलते माल रोड के बैवसाई भारे परशान दिखाई दे रहे हैं उनका मानना है कि सोलन के माल रोड पर बारिश होने के कारण दुरघटना होने की अंदिशा बना रहता है जिसका असर उनके बेवसाय पर भी पढ़ रहा है अधिक बाहन होने के कारण ग्राहक ठीक से खरीदारी नहीं कर पा रहे हैं प्रशासन से आगरे करते हुए बेपारियों ने कहा कि स्तोलन के माल रोड पर आजकल भारी भीट देखी जा रही है और बहानों की भी आबाजाही बहुत ज्यादा हो गई है जिसके कारण कभी भी दुरगटना हो सकती है इसलिए बेजिला प्रशासन से ये आगरे करते हैं कि त्योहारों के स्मय मेवे माल रोड को बंद कर दें अगर माल रोड बहानों के लिए बंद हो जाता है तो यहां ग्रहक खुल कर खरीदारी कर पाएंगे बहान ना होने की बज़े से दुरगटना होने का अंदेशा भी कम ह हो जाएगा उन्होंने कहा कि माल रोड पर अधिक बाहन चलने के कारण अक्सर दुरगटना होती रहती हैं लेकिन आज कल त्योहार होने का कारण लोग खरीदारी करने बाजारों में आ रहे हैं इसलिए प्रशासन को चाहिए कि बैबाहनों की आबाजाही पर कुछ दिनों क जी बहुत दिक्कत दिदर रहती है माल रोड पर जी एक्सिजेंट का खत्रा भी रहता है और कश्टमर भी कंफर्टेबली शॉपिंग कर पाएगा अगर माल रोड ट्रैफिक ना होतो जी और वैसे भी अगर आप अपना वहिकल भी लेकिए हैं उसको कोई विशे जी क्राउड कम होगा तो इन्फेक्शना खत्रा कम रहेगा और कश्टमर को भी कंफर्टेबल भूत रहेगा लोग चल पाएंगे धका मुकी नहीं होगी एक्सिजेंट का खत्रा भूत कम बंदा रहेगा वाई सब यहां पर जी शासने मांगे कि ट्रैफिक बंद रहे जैसे तो हम सब को बिजनेसमेन को भी सची का बेनेफिट बहुत मिलेगा जी कश्टमर राम से कंफरड़ेबली भूमेगा विंडो शॉपिंग करेगा दुकान में अंदर आएगा शॉपिंग करके ले जाएगा समान के ले जाएगा नाली से और सडक से पीछे है हम यह चाते है कि मां रोड जैसे ट्रैफिक थोड़ा तिवार के दौर पर बंद होना चाहिए जो खरीदने में भी आदमी को सुविदा हो और चलने में भी कोई परिशानी ना हो किसी को भी क्यूंकि आज कल क्राउना का दौर है कि मतलब बीड ना कटी है दूरी बने रहे और करवारियों को भी थोड़ा सा पाइदा हो